नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम जसकरण सिंह है और आज हम बात करेंगे कि ये जो 7 घोड़ों वाली पेंटिंग है जो मेरे पीछे लगी हुई है, ये वास्तु के लिहाज से कितनी बढ़िया है। और लोगों का सवाल आता है कि क्या ये पेंटिंग लगानी चाहिए या 2 घोड़ों वाली पेंटिंग लगानी चाहिए, या ये पेंटिंग हमें कहाँ लगानी चाहिए, इस बारे में तो आज इसके बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ एक पीछे सूर्य देव भी यहाँ पर दिखाई देते हैं हमेशा पेंटिंग के अंदर, इनके बारे में भी बात करेंगे। तो देखते रहिए वीडियो। जैसा कि आप इस पेंटिंग के अंदर देख पा रहे हैं कि आपको 7 घोड़े दिखाई दे रहे हैं, एक पीछे सूर्य देव दिखाई दे रहे हैं, आसमान का रंग लाल दिखाई दे रहा है। तो बड़ा बढ़िया सी ये पेंटिंग है जो कि बहुत ज़्यादा सेल होती है। आपको किसी भी मार्केट में जाएंगे जहां पर लोग फोटो बेच रहे होंगे तो दिखाई दे रही होगी आपको ये तस्वीर। ये तस्वीर रिप्रेजेंट क्या कर रही है, क्यों ये इतनी फेमस है और क्यों लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। और हमारे पास क्वेश्चन भी आते हैं कि क्या ये फोटो लगा सकते हैं, लोग व्हाट्सएप करते हैं और पूछते हैं क्या ये पेंटिंग अच्छी है, कहाँ पर लगा सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ क्या है कि जो घोड़े हैं, घोड़े एस्ट्रोलॉजिकली जो होते हैं चंद्रमा को रिप्रेजेंट करते हैं। अब चंद्रमा जो है वो हेल्थ और वेल्थ के कारक हैं, तो अब हेल्थ और वेल्थ के कारक है तो ये तो बहुत बड़ा एस्पेक्ट हो गया। तो इसलिए घोड़ों को घर में लगाना बहुत शुभ माना जाता है। वैसे भी मंदिरों के अंदर भी घोड़ों की मूर्तियां आप देखेंगे, अगर मंदिर में 4 द्वार हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष का, तो आपको अर्थ के द्वार पर घोड़ों की मूर्तियां दिखाई देंगी, क्योंकि ये अर्थ से संबंध रखते हैं। यानी कि घोड़ों का संबंध कहीं ना कहीं पैसों से जाके जुड़ जाता है, इनकम से जाके जुड़ जाता है, आमदनी से जाके जुड़ जाता है। तो इसलिए ये पेंटिंग यहाँ पर ये काम तो जरूर करेगी, क्योंकि अगर आप अपने घर के अंदर घोड़े लगा रहे हैं तो उससे आपको फायदा मिलता है। जैसे वास्तु के अंदर रेमेडी है कि 2 भागते हुए घोड़ों की आप वो जो छोटी सी मूर्ति रखते हैं वो बहुत फायदेमंद होती है जब आप उसको नॉर्थ वेस्ट के अंदर रखते हैं। अब ये जो 7 घोड़े हैं, तो 7 घोड़ों का कहाँ लॉजिक आता है और इसके पीछे आपको सूर्य देव दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले सूर्य देव की तरफ ही चलते हैं।
सूर्य जो होते हैं।
वो सरकार के कारक हैं, सरकारी कामों के कारक हैं, सरकार से संबंध कहीं आपके बन रहे हैं, सरकार से अगर आपको कोई फायदा चाहिए, आप सरकारी नौकरी चाहते हैं, इन सब चीज़ों के लिए सूर्य को देखा जाता है। सूर्य ताकत को दिखाते हैं, बड़े बड़े लोगों से संबंध को दिखाते हैं और कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेटिव पावर को भी दिखाते हैं। और सूर्य जो है वो काफ़ी ताकतवर प्लेनेट माने जाते हैं, देवताओं के अंदर इनका खास स्थान है। अब यहाँ पर स्टोरी को थोड़ा आगे लेके चलते हैं, क्योंकि घोड़ों से आगे भी एक स्टोरी और जुड़ती है यहाँ पर जाकर सूर्य देव के साथ। वो ये कि ये जो सूर्य देव हैं ये ताकतवर हैं, इनको एक आदित्य बोला जाता है। सूर्य देव का एक नाम भी आदित्य। आदित्य के पुत्रों को वैसे आदित्य बोला जाता है। अब इसमें आदित्य के पुत्रों के अंदर 12 पुत्र माने जाते हैं, तो 12 आदित्य हैं, 12 अलग अलग आदित्य हैं, उनमें से सूर्य देव एक माने जाते हैं। कई जगह ऐसा माना जाता है कि जो सूर्य अलग अलग 12 राशियों में भ्रमण करते हैं वही 12 आदित्य हैं और सूर्य ही एकमात्र आदित्य हैं।
लेकिन जब यहाँ पर 12 आदित्यों का जिक्र आता है तो उनमें से सूर्य देव को भी रखा जाता है और यहाँ पर एक है देवराज इंद्र। तो देवराज इंद्र जो है वो भी बहुत ताकतवर माने गए। वेदों के अंदर देवराज इंद्र का महत्व बहुत ज्यादा है, यानी कि किसी भी शायद दूसरे देवता से कहीं अधिक। अब ये जो स्टोरी है ना सूर्यदेव की और देवराज इंद्र की, ये बड़ी बढ़िया है क्योंकि ये अलग अलग जगह यूज होती है इनकी ताकत को दिखाने के लिए। जैसे कि रामायण में अगर हम जाते हैं यहाँ पर दोस्तों, तो हम देखते हैं कि रामायण के अंदर सुग्रीव और बाली, यानी कि यहाँ पर एक है सूर्य के पुत्र और एक है इंद्र के पुत्र। तो यहां पर भी एक राइवलरी दिखाई देती है और ये दोनों भाई हैं, ठीक है ना, ये दोनों भाई हैं और इनकी राइवलरी है, एक सूर्य के पुत्र है और एक जो है वो इंद्र के पुत्र है। और दूसरी तरफ आप यहां पर देखें महाभारत, ये दूसरा बड़ा ग्रंथ है और बहुत ही मेजर ग्रंथ है। यहां पर भी दो लोग दिखाई देते हैं, कर्ण और अर्जुन, और इनकी आपस के अंदर शत्रुता दिखाई गई है काफी जबरदस्त। दोनों को बराबरी का योद्धा माना गया, कहीं ना कहीं शायद कर्ण को पावरफुल दिखाया गया, कई जगह अर्जुन को ज्यादा पावरफुल दिखाया गया। कर्ण और अर्जुन ये दोनों भी रिस्पेक्टिवली, जैसे अगर हम कर्ण की बात करें तो वो सूर्यदेव के पुत्र हैं और अगर हम अर्जुन की बात करें तो वो इंद्रदेव के पुत्र हैं। तो यानी कि एक भाई भी दिखाए जाते हैं, दो अलग अलग ग्रंथ हैं, दोनों के अंदर सूर्य और इंद्र के पुत्र जो हैं वो भाई भी दिखाए जाते हैं और उनके अंदर युद्ध भी दिखाया जाता है। सेम चीज कहीं ना कहीं सूर्य और इंद्र के बीच में आती है क्योंकि दोनों बहुत पावरफुल हैं, दोनों अपने आप में बहुत पावरफुल हैं। अब वास्तु के अंदर जब हम रेमेडीज के अंदर जाते हैं तो सूर्य और इंद्र ये दोनों ईस्ट की रेमेडी है। इंद्रदेव की रेमेडी भी आप ईस्ट में यूज करते हैं और सूर्य देव की रेमेडी भी। और अगर आपने वास्तु पुरुष मंडल देखा होगा तो वहां पर आपको जो है इंद्र महेंद्र के नाम से दिखाई देते हैं और सूर्य दिखाई देते हैं साथ में। तो कई बार कई लोग क्या होता है, इंद्र और सूर्य दोनों रेमेडीज यूज करते हैं एक साथ। तो ये बहुत ही ना ट्रिकी सिचुएशन में यूज करने वाली रेमेडी अगर हम एक साथ यूज कर रहे हैं। अदरवाइज सूर्य और इंद्र इन दोनों को एक साथ यूज नहीं करना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दिया रामायण और महाभारत और उससे पहले भी कि एक ट्रेडिशनल राइवलरी है इनके बीच में और हर जगह वो दिखाई देती है, जो दिखाती है कि कहीं ना कहीं इनको अलग रखना ज्यादा बेहतर है। तो यहां पर सूर्य की बड़ी पावर दिखाई जाती है, सूर्य की अलग ताकत है। तो सूर्य जो होते हैं वो कब ताकतवर होते हैं, इसलिए वहां पर क्या बोला जाता है कि सूर्य तब ताकतवर होते हैं जब वो अपने एकदम पूरे वेग के साथ निकलते हैं। और जब सूर्य देव अपने 7 घोड़ों के ऊपर सवार होकर, जब उनके रथ के ऊपर सवार होकर निकलते हैं तो वो सबसे ज्यादा ताकतवर माने जाते हैं। तो इसीलिए जब वास्तु में सूर्य देव की रेमेडी को यूज किया जाता है तो वहां पर भी हम उनको 7 फुट की हाइट देते हैं, ताकि वो जो 7 फुट है वो कहीं ना कहीं 7 घोड़ों को रिप्रेजेंट करे। तो उससे हमें ताकत पता चलती है सूर्य देव की। तो अगर आप वास्तु के अंदर अपने घर के अंदर सूर्य की रेमेडी यूज कर रहे हैं तो ये जो 7 घोड़ों वाली तस्वीर अगर आप अपने घर में लगाते हैं तो इसका इफेक्ट थोड़ा सा कहीं ना कहीं ज्यादा मिलेगा। और अगर इन जनरल आप सूर्य देव की रेमेडी यूज नहीं कर रहे और सिर्फ ये फोटो लगा रहे हैं तो लगा सकते हैं। लेकिन इसमें एक दिक्कत है, क्योंकि देखिए वास्तु के अंदर बहुत सारे लोग जो है वास्तु के अंदर नए नए एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो उनको लगता है कि यार नॉर्थ वेस्ट की डायरेक्शन घोड़ों के लिए अच्छी बताई है, चंद्रमा की डायरेक्शन है। लेकिन कई लोगों को लगता है कि वहां पर जो है रेड कलर जो इस पेंटिंग के अंदर, ये जो घोड़ों वाली पेंटिंग है इसके अंदर दिखाई दे रहा है, ये सही नहीं है ज़्यादा, है ना। नॉर्थ वेस्ट के अंदर सूर्य ज़्यादा बहुत ज़्यादा ठीक नहीं है। तो क्या होता है कि आप देखेंगे कई जगह पेंटिंग दिखाई देगी आपको, 7 घोड़े होंगे और कलर बैकग्राउंड नीला काला हो जाएगा और सूर्य की जगह आपको सिर्फ चंद्रमा दिखाई दे रहे होंगे, ऐसा प्रतीत होगा। अब ये जो नीला काला रंग वाली जो पेंटिंग आती है, कई जगह डार्क ब्लू और ग्रीनिश शेड उसके अंदर दे रखी होती है या ब्लैक शेड दे रखी होती है, तो लोगों को लगता है ये ज्यादा बेटर है नॉर्थ वेस्ट में लगाने के लिए। तो मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा कि उस पेंटिंग को उल्टा अवॉइड करना चाहिए आपको। क्यों? क्योंकि वो जो कलर्स हैं वो जेल नहीं करते। क्योंकि जब सूर्य देव की बात होती है वहां पर ये 7 घोड़ों का रिप्रेजेंटेशन बहुत पावरफुल है, जबकि अगर हम वहां पर पूरा ब्लैकआउट कर दें, पूरा नाइट का एक सीन बना देते हैं और जो ब्लैक कलर की शेड आती है, ब्लू कलर की शेड आती है, वो कहीं ना कहीं शनि और राहु को दिखा देते हैं, जिसकी वजह से जो चंद्रमा का इफेक्ट है वो खराब हो जाता है और वो पेंटिंग हमें वहां पर यूज नहीं करनी चाहिए। टेक्निकली ये पेंटिंग अपने आप में बहुत अच्छी है, अगर आप यूज करना चाहें मार्केट में इजीली अवेलेबल है, आप यूज कर सकते हैं। ईस्ट और नॉर्थ वेस्ट ये दो डायरेक्शन इसके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद बनती हैं। इन दो डायरेक्शन में यूज करने से जाहिर सी बात है आपको फायदा मिलता है, फाइनेंशियल फील्ड के अंदर तो फायदा मिलेगा मिलेगा। अगर हम ईस्ट में यूज कर रहे हैं तो आपको पॉलिटिकल गेन हो सकते हैं, सरकारी फायदे हो सकते हैं, सरकारी लाभ के लिए भी इसको देखा जा सकता है, क्योंकि यहां पर मैंने बताया ना सूर्य और चंद्रमा का एक कॉम्बिनेशन आपको दिखाई देता है इस पेंटिंग के अंदर। दूसरा, इस पेंटिंग के अंदर स्पेशली आप देखते हैं कि एक जो ऑरेंज कलर की जो शेड आ रही है, तो ये इस पेंटिंग को साउथ के लिए भी एक अच्छी जो है वो बनाती है। साउथ के अंदर भी आप ये पेंटिंग लगा सकते हैं, क्योंकि साउथ जो है वो बेसिकली थर्ड हाउस को दिखाता है लाल किताब के हिसाब से, तो वहां पर भी मून और मार्स के कॉम्बिनेशन को बहुत अच्छा बताया गया। मून और Mars combination is always good. तो इसलिए वास्तु में एक रेमेडी होती है दो भागते हुए लाल घोड़ों को लगाने की। तो दो भागते हुए लाल घोड़ों को जो हम लगाते हैं वो साउथ की दिशा में लगाते हैं, तो वहां पर वो मंगल और चंद्रमा इन दोनों को रिप्रेजेंट करते हैं और उसके बढ़िया रिजल्ट भी आपको मिलते हैं। ये जो पेंटिंग है जहां पर ऑरेंज कलर का बहुत अच्छा यूज हो रखा होता है और सामने घोड़े आपको दिखाई दे रहे हैं, ये वैसे ही कॉम्बिनेशन को क्रिएट करता है। तो इस पेंटिंग को भी आप साउथ की डायरेक्शन के अंदर यूज कर सकते हैं आसानी के साथ। अगर यही कलर है बैकग्राउंड का जहां पर हल्का सा आपको रेड शेड दिखाई दे रही है, ऑरेंज शेड दिखाई दे रही है, तो इसी पेंटिंग को आप चाहें तो साउथ ईस्ट के अंदर भी यूज कर सकते हैं।
तो इस तरीके से ये पेंटिंग आप यूज कर सकते हैं। It's a very good painting, but इसके अंदर जो इसके वेरिएशंस आते हैं, जहां पर नीले काले रंग आते हैं, हरा रंग आता है, उनको आप थोड़ा सा अवॉइड कीजिए क्योंकि ये रात वाली पेंटिंग नहीं है। और दूसरी चीज एक और देखेंगे, कई बार घोड़ों के कलर में बहुत फर्क होता है, वहां पर ब्लैक कलर के या ब्लू कलर के घोड़े दिखा रखे होते हैं। तो ऐसी पेंटिंग को भी थोड़ा अगर आप अवॉइड करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा।
तो अंत में मैं
एक बार फिर समराइज करना चाहूंगा कि ये जो 7 घोड़ों की फोटो है जो आप अपने घर में लगाना चाहते हैं, तो इसके लिए जो आपको प्रिकॉशन लेनी है वो ये कि इसका बैकग्राउंड बहुत ज़्यादा डार्क नीला, काला या हरा मत कीजिए, उसका आपको ज़्यादा लाभ नहीं मिलेगा, चाहे आप उसको जिस मर्जी जोन में लगा लीजिए। दूसरी चीज़ मैं आपको जो बताना चाहूंगा वो ये कि अगर आप ये फोटो लगाते हैं तो कुछ जोन बहुत अच्छा आपको रिजल्ट देंगे, जो है नॉर्थ वेस्ट, ईस्ट और साउथ। और ये नॉर्थ वेस्ट, ईस्ट और साउथ आपके घर का नॉर्थ वेस्ट, ईस्ट और साउथ होना चाहिए, ना कि आपके कमरे का नॉर्थ वेस्ट या ईस्ट और साउथ नहीं, बल्कि आपके पूरे घर का नॉर्थ वेस्ट, ईस्ट और साउथ। वहां पर अगर आप ये पेंटिंग लगाते हैं तो ये पेंटिंग आपको बहुत अच्छा रिजल्ट दे सकती है।
तो दोस्तों फिर भी मैं।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, और अगर आप वास्तु सीखना चाहते हैं तो हमारे वास्तु के कोर्स के लिए भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर क्लिक कीजिए और आप वास्तु भी सीख सकते हैं। आपने अपना इतना कीमती समय दिया, इतनी देर तक मेरी बात को सुना, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.